हेलो फ्रेंट्स कैसे हो आप सब फ्रेंट्स आज हम बनाने जा रहे हैं गीहूं की दलिया जिसको हमने घर पर ही बनाया है इसके लिए हमें चाहिए घी और दूद और दलिया और सुगर तो चलिए स्टार्ट करते हैं यह देखिए हमने कड़ाई में घी डाल दिया है अब घी गर्म होने के बाद इसमें हम सोक की हुई दलिया को अच्छे से फ्राइ करेंगे और उसके बाद इसमें दूद डाल डाल देंगे और पकने के लिए छोड़ देंगे यह देखिए फ्रेंट्स हम अब दल्या को फ्राइ कर रहे हैं फ्राइ करने के बाद इसमें दूट डाल देंगे और दूट डालने के बाद जब अच्छे से पक जाएगी दल्या उसके बाद हम इसमें सुगर डालेंगे अगर हम सुगर पहले डाल देंगे तो माई दल्या पकेगी नहीं अच्छे से तो इसलिए हमें सुगर बाद में डालना है तो फ्रेंट्स आप लोग ये देखिए मेरी दल्या पक चुकी है अब हम इसमें सुगर डाल कर पका लेंगे अच्छे से यह देखिए माई दलिया बनकर तैयार हो चुकी है वीडियो आप लोग को कैसा लगा बताएगा जरूर अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक से र सब्सक्राइब भी कर देना थैंक यू